कितने ही बमधमाकों को, कितनी ही आतंकी साजिसों को रोकने में, ऐसे डॉक्स ने बहुत एहम भूमी का निभाई है। कितनी ही बमाकों को, कितनी है, बमाको को अधring कितना सेफंक उत चाउ जड़त में, । 살Musik में वΡाई है। कितनी ही जुच दुची चाहति प्टत रहना गतुして है। कितनी ही आतंकी साजिसों को, कितनी ही आतंकी साथता है। चだから कितनी है। प्रिये देश्वास्यों बीते दिनों जब हम अपना स्वतंत्रता दिवस मना रहे थे तब एक दिल्चस्प खबर पर मेरा ध्यान रहा यह खबर है हमारे सुरक्षावलों के दो जाबाज किर्धारों की एक है सोफी और दूसरी विदा सोफी और विदा इंडियन आर्मी के श्वान है डॉग्स है और उन्हें चीफ आफ आर्मी स्टाप कमंडेशन कार्ट से सम्मानित किया गया है सोफी और विदा को ये सम्मान इसलिए मिला कि इन्हों ने अपने देश की रक्षा करते हुए अपना कर्तव्य बक्षु भी निभाया है हमारी सेनाओं में हमारे सुरक्षा बलों के पास ऐसे कितने ही बहुदूर स्वान है डॉग्स हैं जो देश के लिए जीते हैं और देश के लिए अपना बलिदान भी देते हैं कितने ही बमधमाकों को कितनी ही आतंकी साजिसों को रोकने में ऐसे डॉक्स ने बहुत एहम भूमिका निभाई है कुछ समय पहले मुझे देश की सुरक्षा में डॉक्स की भूमिका के बारे में बहुत विस्तार से जानने के बिला कई किसे भी सुने एक डॉक्स बलराम ने 2006 में अमरनात यात्रा के रास्ते में बड़ी मात्रा में गोला बारुत खोज निकाला था 2002 में भावना ने आईडी खोजा था आईडी निकालने के दोरान आतंक्यों ने विस्पोट कर दिया और स्वाम शहीद हो गए दो तीन वर्स पहले 36 गड के बीजापूर में CRPF का स्निफर डॉग क्रेकर भी आईडी ब्लास्ट में शहीद हो गया था कुछ दिन पहले ही आपने शायद टीवी पर एक बड़ा भाव करने वाला दरश्य देखा होगा जिसमें बीड पुलीस अपने साथी डॉग रॉकी को पुरे सम्मान के साथ आखरी बिदाई दे रही थी रॉकी ने तिन सो से जादा केसों को सुलजहने में पुलीस की मदद की थी डॉग की डिजास्टर मेनेजमेंट और रिष्क्यू मिशन्स में भी बहुत बड़ी भूमिका होती हैं भारत में तो नेशनल डिजास्टर डिस्पॉंस फोर्स एंडी आरेफ ने ऐसे दरजनों डॉग को स्पेशली ट्रेन किया है कहीं भूकम पाने पर इमारत गिरने पर मलवे में दबे जीवित लोगों को खोज निकालने में ये डॉग्स बहुत एक्सपर्ट्स होते हैं साथियो मुझे यह भी बताया गया कि इंडियन ब्रीड के डॉग्स भी बहुत अच्छे होते हैं बहुत सक्षम होते हैं इंडियन ब्रीड में मुधोल हाउंड है हिमाचली हाउंड है ये बहुत ही अच्छी नश्ट्रे हैं राजपलायम कन्नी चिप्पी पर आई और कॉम्बाई भी बहुत शांदार इंडियन ब्रीड है इनको पालने में खर्च भी काफी कमाता है और ये भारती माहोल में डले भी होते हैं अब हमारी सुरक्षा एजेंशियों ने भी इन इंडियन ब्रीड के डॉक्स को अपनी सुरक्षा दस्ते में सामिल कर रही है पिछले कुछ समय में आर्मी, CISF, NSG ने मुधोल हाउंड डॉक्स को ट्रेन करके डॉक्स कोड में सामिल किया है CRPF ने कॉंबाई डॉक्स को सामिल किया है, इंडियन काउंसिल अफ अग्रिकल्चर रिसर्च भी भारतीय नसलके डॉक्स पर रिसर्च कर रही है, मक्सद यही है कि इंडियन ब्रीड को और बहतर बनाये जा सके और उपयोगी बनाये जा सके आप इंटरनेट पर इनके नाम सर्च करिए, इनके बारे में जानिये, आप इनकी खुबसूरती, इनकी क्वालिटी देखकर हैरान हो जाएंगे अगली बार जब भी आप डॉक पालने की सोचें, आप जरूर इन में से ही किसी इंडियन ब्रीड के डॉक को घर लाएं आत्मनेर भर भारत जब जन मन का मंत्र बनी रहा है, तो कोई भी ख्षेत्र इससे पीछे कैसे छुट सकता है